नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रियान परागदास के बारे में जो एक भारते क्रिकेटर हैं जो घरेलू क्रिकेट में आसाम के लिए खेलते हैं और IPL में राजिस्तान रोयल्स के लिए खेलते हैं यदि आप रियान के फैन हैं तो कृपिया इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अंतक जरूर देखें और यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें for more updates बात कहते हैं रियान के जनम और परिवार के बारे रियान का जनम 10 नवंबर 2001 गोहाटी आसामराज्ये में हुआ 2021 के हिसाब से इनकी आयू 20 वर्ष है इन्होंने अपने स्कूल की पढ़ाई साउथ पॉइंट स्कूल गोहाटी से पूरी की है रियान एक sports person family से बिलॉंग करते हैं क्योंकि उनके परिवार में उनके माता पिता दोनों ही sports person है इनके पिता जी का नाम परागदास है जोकि एक्स रंजी क्रिकेटर रह चुके हैं और इनकी माता मित्थु बैरूदास इंटरनेशनल स्विमर रह चुकी हैं अगर कहा जाए रियान का पूरा परिवार ही खेल जगत से सम्बंद रखता है और इसी चीज़ को देखते हुए रियान बड़े हुए हैं उन्होंने बच्पन से ही अपने परिवार को खेल जगत में समिलित पाया और वही से उन्होंने प्रेणा ली कि वह भी अपने परिवार के नक्षे कदम पर चलते हुए खेल जगत में अपना नाम बनाया आईए बात करते हैं उनके क्रिकेट करियर के बारे में रियान की परिवार में बचपन से ही खेल को लेकर अच्छा महोल रहा है। इसी के चलते हुए उन्होंने अपने बचपन से ही अपना पूरा ध्यान खेल की तरफ रका और बहुत ही कम उमर में क्रिकेट खेलना शुरू किया। अपने कम उमर होने के बावजूत, खेल में अपनी मेहनत से मातर 12 वर्ष की आयू में इनका चैयन आसाम के लिए अंडर 16 क्रिकेट में हुआ और इसी तरह रियान ने अपना क्रिकेट करियर शुरू किया 2017 के T20 मैच में रियान का चैयन आसाम की तरफ से जारकन के खिलाफ हुए मैच में हुआ और इस मैच में रियान ने अपने चैयन को सही साबित करते हुए बहुती शामदार प्रदर्शन किया 2018 के प्रतम श्रियनी क्रिकेट रंजी ट्रॉपिक के लिए हसन की तरफ से अपना प्रदर्शन किया और पहला मैच हैदराबाद की खिलाफ खिलाफ आए बात खेलते हैं इनकी अंतराश्ट्रे क्रिकेट करियर के बारे में घरेलू क्रिकेट में बहुती शामदार प्रदर्शन के चलते इनका चैन सबसे पहले अंतराश्ट्रे स्तर पर जुलाई 2017 में अंडर-19 क्रिकेट इंग्लैंड के खिलाफ हुआ जो की काफी अच्छा रहा पहले ही टेस्ट मैश में शामदार पारी खेलते हुए अर्थशतक बनाया और 2017 में फिर से इनका चैन अंडर-19 टीम में बांग्लादेश के खिलाफ हुआ जो मलेशिया में खेला गया और लगातार प्रदर्शन के कारण 2018 दिसंबर में इनका चैन अंडर-19 वर्ल्ड कप में हुआ और इसी तरह उन्होंने अपने अंतराश्ट्रे करियर में ही एक शांदार और बहतरीन शुरुआत की आई पात करते हैं इनके IPL करियर के बारे में IPL 2020 में राजिस्तान रॉयल्स की टीम ने शांदर प्रदर्शन किया जिसमें कप्तान संजू सैम्स के अलावर राहुल तप्तिय और रियान ने इन दोनों ने मिलकर राजिस्तान रॉयल्स की टीम को कुछ अविश्वसनिय मैच जिताने में मदद की जिसमें रियान का बहुत ही मैट वकून योगदान रहा। इसी सल 2020 में एक मैच और जीता। इस बार भी 2022 में रियान राजिस्तान रॉयल्स टीम के हिस्सा हैं और राजिस्तान रॉयल्स ने उन्हें पूरे 3.8 करोड रुपे में खरीदा है। आएए बात करते हैं इनके परसनल स्टाट्स के बारे में रियान की हाइट 59 है और इनका वेट 60 किलो है और इनका बाड़ी मेजरमेंट चेस्ट 35 इंचेस, वेजट 30 इंचेस, बाइसेप 11 इंचेस और इनके काले बाल और काली आखी हैं। दिले चरशा करते हैं इनके फेवरिट और प्रेफरेंसिस के बारे में। पीते हैं नहीं।